हेलो फ्रेंड, आप सभी कैसे हैं? आप देख सकते हैं, हम आधा के जी मरुए के आटा लिए हैं, नई रेसिपी लेकर आई हूँ, ये बहुत कम मिलता है।
चलिए अब हम शुरू करते हैं हलवा बनाना। मरुए को अब हम भून लेंगे पहले। इसको कढ़ाई गरम करके थोड़ा सा घी रखेंगे इसमें और घी में या चाहे रिफाइन हो तो आप रिफाइन में भी भून सकती है, चाहे सरसों तेल में भी। इसको हम लाल करेंगे, लाल करके इसमें चीनी डालेंगे। इसमें अढ़ाई सौ हम चीनी लिए हैं और इसको मिक्स करके हम थोड़ा देर फ्राई करेंगे इसको। इसको हम भून लेंगे, उसके बाद पानी हम छोड़ेंगे इसमें। इसमें जितने पानी डालिए उतने ही गाढ़ा होते जाता है, बहुत गांठ हो जाता है। इसको हम मिक्स करते ही रहेंगे, पानी पूरा डालेंगे कि अच्छी तरह से पक जाए। देख सकते हैं आप कितना इसमें गांठ हो गया है और इसको हम मिक्स करते रहेंगे। इसको भूनते भूनते इसको हम पानी सुखा देंगे। इसको अब चलाते रहेंगे हम कि ज़्यादा सटे ना। और इसको एकदम पूरा गाढ़ा कर लेंगे, सुखा देंगे पानी को पूरा। अब रेडी होने वाला है। अब इसको हम थाली में निकाल लेंगे। देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आ गया है हलवा का। अब इसको हम थाली में निकालेंगे। थाली में हम चारों तरफ फैला लेंगे। चारों तरफ अच्छी तरह से हम फैला फैला के रखेंगे कि मेरा बर्फ़ी अच्छी तरह से कटे। देख सकते हैं बहुत ही एकदम सॉफ्ट होता है ये। अब देखिए इसको पूरा सुखा लेंगे, ठंडा हो जाएगा तभी हम काटेंगे। ये चाकू के हेल्प से हम काट लेंगे और इसको हम पीस जिस तरह से खाना पसंद करते हैं उसी तरह रखेंगे। इसमें हम बर्फ़ी के तरह भी काट सकते हैं और इस तरह से भी काटेंगे हम।
और सो देखिए इसको साइड से निकालेंगे। देखिए इस तरह से बहुत सॉफ्ट होता है। देख सकते हैं कितना अच्छा हो गया है। आप भी इसी तरह बनाकर खा के टेस्ट करके बताइए कमेंट में। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।